स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम देखेंगे कक्षा 11 का विषय गणित का गृह कार्य, जो कि 29 जुलाई 2021 का है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा गृह कार्य। इस गृह कार्य में हम देख सकते हैं हमारे सामने पांच प्रश्न आए हैं। हम इनको समझते हुए इनके उत्तर देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। प्रश्न नंबर एक है, रिक्त समुच्चय का उदाहरण दीजिए। तो समुच्चय का, रिक्त समुच्चय का उदाहरण क्या होगा? X, जो कि x belongs to N, N क्या है? नेचुरल नंबर है, प्राकृत संख्या है, और x क्या है? एक से छोटा, मतलब कि x एक से छोटा है और नेचुरल नंबर है। नेचुरल नंबर स्टार्ट होते हैं एक से, प्राकृत संख्या एक से स्टार्ट होती है। तो ये क्या हो गया? एक रिक्त समुच्चय हो गया, मतलब कि इसमें कुछ भी नहीं है। अगला है समुच्चय, जो कि एक दो तीन से लेके अनंत तक जा रहा है, एक परिमित समुच्चय है यार अपरिमित समुच्चय, स्पष्ट कीजिए। हम देख सकते हैं एक से लेके ये अनंत तक जा रहा है, जो कि क्या है? अपरिमित समुच्चय है, क्योंकि इस संख्या, इस समुच्चय की संख्या अनंत तक चलेगी। प्रश्न नंबर तीन है समुच्चय ए एक्स, जो कि एक्स एक धनात्मक पूर्णांक संख्या है और एक्स क्या है? तेरह से छोटा। तो रोस्टर फॉर्म में लिखना है। हमें पता है रोस्टर फॉर्म में कैसे लिखते हैं। ए मंजिला ब्रैकेट लगाएंगे और क्या बोल रहा है? एक धनात्मक पूर्णांक संख्या है, तो धनात्मक पूर्णांक संख्या लिखनी है और तेरह से छोटी लिखनी है। तो एक से स्टार्ट करेंगे क्योंकि धनात्मक पूर्णांक संख्या है, तो एक से लेके बारह तक हमने धनात्मक पूर्णांक संख्या लिख देंगे और मंजिला ब्रैकेट लगा के समुच्चय को पूरा करेंगे। अगला है प्रश्न नंबर चार, समान समुच्चय की परिभाषा लिखिए। दो समुच्चय ए और बी समान समुच्चय कहलाते हैं यदि ए का प्रत्येक अवयव बी में तथा बी का प्रत्येक अवयव ए में विद्यमान हो, तो क्या कहलाएगा? वे समान समुच्चय कहलाएगा। प्रश्न नंबर पांच है, यदि ए समुच्चय एक्स का एक अवयव है तो उसे गणितीय रूप में लिखिए। क्या बोल रहा है? ए समुच्चय एक्स का अवयव है, तो एक्स क्या हो जाएगा? समुच्चय ए लिख देंगे, क्योंकि ये ए समुच्चय का, ए समुच्चय एक्स का एक अवयव है। या फिर हम ऐसे भी लिख सकते हैं एक्स बिलोंग्स टू ए, या फिर आप दोनों भी लिख सकते हैं क्योंकि ये भी सही होगा। इस चिन्ह का मतलब होता है बिलोंग्स, बिलोंग्स टू ए। इसी प्रकार हमारा आज का ये गृह कार्य समाप्त होता है। जुड़े रहिए चैनल के साथ, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।